Hello friends, welcome back to Kasni fashion. Friends, ये एक सूट मैंने यहाँ जो आपको दिखा रही हूँ, इसका जो मैंने नेक पैटर्न बनाया है उसको मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। तो ये नेक पैटर्न तो मैंने बना लिया था, तो ये सूट का जो प्रिंट है वो इस तरीके का है और इसके सलवार का जो प्रिंट है वो ऐसा है। ये मैंने अहमदाबाद से लिया था, राजस्थानी ये बंधेज का जो पैटर्न है वहाँ से लिया था। तो इस नेक को मैंने अपने चॉइस से बनाया है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही एक आसान पैटर्न है। ये मैंने यहाँ पे एक राउंड शेप में और यहाँ तक जो मेरा नेक है वो साढ़े सात इंच है। मैंने यहाँ से दस इंच लिया था। उसके बाद मैंने ये नेक पैटर्न बनाना शुरू किया था। तो मैं इसलिए आपसे शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि ये तो ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ, लेकिन अभी मैंने इसमें स्लीव नहीं लगाया। स्लीव को भी मैंने बनाया थोड़ा अलग तरीके से। तो मैंने सोचा ये बिल्कुल मैं शेयर करूँगी, उसके बाद ही स्लीव लगाऊँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो पैटर्न है ये मुझे बहुत ही पसंद आया था, तो ये मैं बताना चाहूँगी आपको कि मैंने किस तरीके से बनाया। तो फ्रेंड्स, ये जो नेक है, नेक को मैंने टेन इंच पे लिया है। टेन इंच पे लेके सेम कपड़े से इसके पास इसके जो बचे कपड़े थे उससे मैंने इसको कवर करके ये नेक को पलट दिया है। पलटने के बाद ये सलवार के कपड़े से मैंने इस तरीके का जो ये नेक के लिए मैंने राउंड फ्यूज़ पेपर काटा था उसी से मैंने इस पैटर्न को निकाला। तो ये मेरा एक्यूरेट शेप में निकल के आया है। ये जो पैटर्न है लीव्स टाइप का पत्ते जैसा। तो फ्रेंड, मैं ये इसको भी मैंने फ्यूज़ पेपर पे चिपकाया है। अब ये देखने वाली बात है कि इसको अटैच कैसे करेंगे। तो इसको मैंने फ्यूज़ पेपर पे पहले चिपका के सिर्फ इस पार्ट को स्टिच किया है, इधर के पार्ट को स्टिच नहीं किया है, क्योंकि इधर के पार्ट को अगर स्टिच कर देंगे तो ये पलटना मुश्किल हो जाएगा, इवन ये पलटेगा ही नहीं। तो इसलिए मैंने इसे पलट यहाँ तक सिल के पलट दिया है। पलटने के बाद ये थोड़ा सा मैंने ये ग्रीन लेस लगाया है क्योंकि इसमें ग्रीन और रेड का मिक्स था, तो ये काफ़ी इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। इन दोनों के बीच में ये पैच लगाने से एक, एक तो ग्रीन मैच भी हो जा रहा था, दूसरे में ये ट्रेडिशन में भी चल रहा है ये पैच और ये लेस, तो मैंने इसको यहाँ पे अटैच किया है। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक रेड कलर का भी लेस लगाना चाह रही थी, पर ये ये पर्पल के साथ जो है एमेथिस्ट कलर के साथ ही कॉम्प्लीमेंट नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने रेड को जाने दिया और मैंने इसके बीच में ग्रीन से पार्टीशन किया है दोनों कलर के बीच में। थी काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि चूँकि लीव्स पैटर्न है तो इसमें ग्रीन तो सुंदर लगेगा ही लगेगा।
तो इसके बाद मैंने इसको यहाँ पे अटैच कर दिया है। अटैच करने के बाद मैंने इसे स्टिच किया है। स्टिच करने के बाद पहले मैंने गले का मेज़रमेंट लिया है कि ये बिल्कुल ये गले में आ पाएगा कि नहीं, ये चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। तो जब ये ओके हो गया, फिर मैंने इसे ये बोट कर बोट गला नहीं, ये तो हाफ कॉलर है। हाफ कॉलर को मैंने पहले ही बना के रखा हुआ था, फिर मैंने इस हाफ कॉलर को यहाँ पे अटैच कर दिया है। और ये हाफ कॉलर के साथ ये पैटर्न इतना प्यारा लग रहा है, इतना सुंदर लग रहा है, देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर आपको कभी मौका मिले बनाने का, या ये इतना आसान है कि अगर आप सिर्फ स्टिच करना जानती हैं तो भी घर पे बना लेंगी। अगर आप अपने नए सूट के लिए कोई नेक ढूंढ रही हैं तो आप इसको ट्राई करिए, बहुत ही आसान है, बहुत ही अच्छा है और बहुत ही शोबर लगेगा। तो ये एक नेक पैटर्न मैंने बनाया है और इसी से मिलता जुलता, जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे रेड और ग्रीन लेस देने का मेरा मन था, लेकिन मैं, मैंने नहीं दिया क्योंकि रेड एमेथिस्ट कलर को, जामुन कलर को वो कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहा था। तो इससे मिलता जुलता मैंने यहाँ पे एक गोटा लेस फिट कर दिया है जो कि इसके साथ थोड़ा कॉम्प्लीमेंट भी कर रहा है और इसके साथ मैचिंग भी कर रहा है और इस पैटर्न के साथ काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। ज़रा सा बस थोड़ा सा मिक्स मिक्स एंड मैच में दिमाग लगाना पड़ता है कि किसके साथ कितना मैच कर रहा है। ओवर मैचिंग या फिर कॉन्ट्रास्ट मैचिंग ज़्यादा हो जाए वो फिर अच्छा नहीं लगता। बहुत ही लाइट चीज़ को यूज़ करके मैच करना बिल्कुल बिल्कुल एडजस्ट हो जाता है कहिए। तो ये किया है। अब मैं बताती हूँ, मैंने ये स्लीव बनाई है, ये देखिए अभी स्लीव को अटैच नहीं किया है। मैंने इस गोटे को स्लीव पे भी लगा दिया है और पिंक के साथ ग्रीन का तो बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन बनता है। तो ये काफ़ी इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। और साथ में मैंने इस गोटा पट्टी को इस साइड पे अटैच किया था। अटैच करने के बाद मैंने इसे यहाँ पलट दिया है। पलटने के बाद ये बिल्कुल फिक्स हो गया है, नीचे से भी और ऊपर से भी। और इसमें चुभने का अब कोई वो नहीं है, डर नहीं है कि ये चुभेगा, क्योंकि ये इसके नीचे बिल्कुल कॉटन है हमारा। और इसको मैंने ऊपर लगाया तो है, पर मैंने इसे यहाँ पे अंदर तक स्टिच करने के लिए नहीं छोड़ा, मैंने इसे यहाँ तक ही लिया है। और <clears throat> ये देखिए, इसको मैंने यहाँ फोल्ड कर दिया है।
क्योंकि ये जो है जहाँ तक स्टिच होना है ये हो जाएगा स्लीव, और ये जो है बिल्कुल अंदर तक चुभने का कोई चांस नहीं है। ये देखिए, इसको मैंने यहाँ पे फोल्ड कर दिया है। ये देखिए, तो इसको आपको एक बराबर मेज़रमेंट से इस तरीके से लेना है, बिल्कुल स्केल से या जो आपके पास टेप है, टेप से इसको नाप के बिल्कुल बराबर मेज़रमेंट पे लीजिए। मैंने दोनों स्लीव को ऐसे ही एक साथ मेज़र करके लिया है और ये काफ़ी सुंदर बनकर तैयार हुआ है। तो ये देखिए, ये लगने के बाद बहुत ही सुंदर लगने वाला है। ये देखिए, तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पैटर्न पसंद आया हो तो आप ज़रूर यूज़ करिए और अगले वीडियो के लिए मैंने अपना प्रोजेक्ट तैयार रखा है, बहुत जल्दी अपलोड करूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।